दोस्तों, अब आ रहे हैं ढेर सारे फेस्टिवल जैसे कि जन्माष्टमी, गणपति, फिर नवरात्रि और उसके बाद अलग अलग फेस्टिवल्स आते ही रहेंगे। तो आज मैं बना रही हूँ एक सिंहासन जिससे हम अपने मंदिर में भी रख सकते हैं। इसके अलावा अलग अलग फेस्टिवल्स पे अपने अलग अलग भगवान जी को रखने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस सिंहासन को बनाने के लिए मैं दो लकड़ी के टुकड़े ले रही हूँ, जिस शेप में और साइज़ में मेरे पास थे मैंने वही ले लिए हैं। और ये जैसे घर में कारपेंटिंग का काम हुआ था पीछे, उसमें से बच गए थे, उन्हीं को मैं यूज़ कर रही हूँ। सबसे पहले इन्हें लकड़ी के टुकड़ों के ऊपर मैं फोम पेस्ट कर लूँगी, चिपका लूँगी और इसके बाद इनको कवर कर दूँगी मैं फैब्रिक से, कपड़े से। फैब्रिक है उसको भी हम चिपका सकते हैं, लेकिन फ़िलहाल तो मेरे पास बड़े वाला जो स्टेपलर होता है लकड़ी वाला वो है, तो मैं अपने काम को आसान कर रही हूँ और इन फैब्रिक के टुकड़ों को मैं स्टेपल कर रही हूँ लकड़ी के साथ। अब क्योंकि मैं तो घर पर खुद ही डीआईवाई कुशन्स हैं या फिर टेबल रनर है, ये सब छोटी-छोटी सी चीज़ें बनाती रहती हूँ, तो मेरे पास इस तरीके का जो कपड़ा है वो हर टाइम अवेलेबल रहता है। आप लोगों के पास नहीं हो तो कई बार क्या होता है, हम लोगों के पास साड़ी का जो ब्लाउज़ होता है जिसे हम सिलवाते नहीं हैं और वो ऐसे ही पड़ा रहता है घर में, तो उनको भी हम यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही छोटे-छोटे से टुकड़े हमको सिंहासन को कवर करने के लिए चाहिए होते हैं। तो फ़िलहाल मैंने जो लकड़ी के दो टुकड़े थे ना, दोनों को अलग-अलग कलर के फैब्रिक से कवर कर लिया है। इस तरीके का वुड स्टेपलर ना हो तो किसी अच्छी क्वालिटी के ग्लू से भी हम इस फैब्रिक को पेस्ट कर सकते हैं। थोड़ा टाइम ज़्यादा लगेगा उसमें, क्योंकि ग्लू के सूखने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है, लेकिन अगर हम हॉट ग्लू से इसे पेस्ट करें तो हमारा काम थोड़ा जल्दी हो जाएगा। चलिए अब दोनों टुकड़ों को जोड़ देते हैं। तो सिर्फ दो कील मुझे लगानी पड़ी, उसी से ये बहुत ही फर्मली, बहुत मजबूती के साथ एक साथ जुड़ गए। अब इन लकड़ी के टुकड़ों ने एक सिंहासन की शेप तो ले ली है, लेकिन अब इसको थोड़ा सा डेकोरेट करते हैं। तो मेरे पास ये एक फ्रिल लेस रखी थी, एक्चुअली में एक गिफ्ट हैम्पर हमें मिला था, तो उसमें जो पैकिंग थी उस पर इसे लगाया हुआ था, तो इसे मैंने निकाल के रख लिया था। तभी सोचा था इसे किसी अच्छे से डीआईवाई में यूज़ करेंगे। तो फ़िलहाल मैं क्या करूँगी, ये जो सिंहासन है इसके बिल्कुल चारों तरफ मैं इस फ्रिल लेस को पेस्ट कर दूँगी। अब की बार मैं फेविक्विक के जगह हॉट ग्लू का यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि अब काम को थोड़ा जल्दी जल्दी निपटाते हैं। चारों तरफ लेस लगाने के बाद सिंहासन का लुक कुछ इस तरीके का निकल के आया है। ये अभी से इतना खूबसूरत लग रहा है, लेकिन चलिए अभी इसको थोड़ा सा और डेकोरेट करते हैं। मेरे पास ये एक पैच रखा है, दबका वर्क में है। ये एक ब्लाउज़ डिज़ाइन कराया था उस टाइम मैं लेकर के आई थी स्लीव्स के लिए, लेकिन फिर स्लीव्स में तो लगवाया ही नहीं, बस बैक में एक ही पैच लगवाया और एक मेरे पास बच गया था। आज इसी को यूज़ करते हैं। और जो बैकड्रॉप है, यानी जो ग्रीन कलर का मेरा लकड़ी का टुकड़ा था ना, उसके ऊपर इसको लगा देंगे, पेस्ट कर देंगे। इस तरीके का पैच ना हो तो हम मिरर वर्क कर सकते हैं बैकड्रॉप में, या किसी अलग-अलग तरीक़ों से, जैसे कि लेस की कटिंग्स लगा सकते हैं या कोई अलग कलर का फैब्रिक बीच में हम लगा सकते हैं और जो उसकी किनारी है उसको हम किसी अलग कलर की लेस से कवर कर सकते हैं। तो फ़िलहाल तो मेरे पास ये पैच रखा था तो मेरे आज ये काम आ गया है। इसके बाद जो फ्रिल लेस हम लोगों ने लगाई थी उसका जो जॉइंट था उसको कवर करने के लिए किसी लेस से हम कवर कर देंगे। मेरे पास ये गोल्डन लेस का टुकड़ा रखा था, उससे मैंने पूरे इस सिंहासन को कवर कर दिया और साथ में इस तरीके के गोल्डन बीड्स भी रखे थे। तो जो बैकड्रॉप है यानी जो ग्रीन वाला था उसमें आप जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा होगा इस तरीके से मैंने उन गोल्डन बीड्स को भी चिपका दिया। ऐसे बीड्स ना हो तो हम इसकी जगह अगेन मिरर पेस्ट कर सकते हैं या फिर कोई लेस लगा सकते हैं या फिर हम जो मोती होते हैं, पर्ल्स होते हैं, वो लगा सकते हैं। अभी तीज पर जब मैं गुरुग्राम की मार्केट गई थी ना, सदर बाज़ार, तो वहाँ से ये जो आपको फ्लावर्स दिख रहे हैं गोटा पट्टी के, इसका एक पूरा पैकेट ख़रीद लाई थी। तो यहाँ पर मैंने उन्हें पेस्ट कर दिया है। ये येलो वाला जो पार्ट है यानी सिंहासन का जो आसन है, यहाँ पर मैंने बीचों बीच इस तरीके से एक पिंक कलर का फैब्रिक है वो पेस्ट कर दिया और उसकी जो किनारे थी उसको एक रेड कलर के लेस से कवर कर दिया। ऑनेस्टली आपको बताऊं, जिन जिन कलर्स का यूज़ मैंने इस सिंहासन को बनाने के लिए किया है, जैसे कि ग्रीन, येलो, रेड, पिंक और गोल्डन, तो जो ये कैमरा है ना ये बिल्कुल भी जस्टिस नहीं कर रहा है इस सिंहासन की असली खूबसूरती के साथ। ये रियल में इतना ज़्यादा प्यारा लग रहा है, इतना खूबसूरत लग रहा है, मुझे तो ये लग ही नहीं रहा कि ये मैंने इसे बनाया है। तो देखिए कितनी आसानी से और कितनी जल्दी हमारा इतना एक प्यारा और खूबसूरत सिंहासन बनकर तैयार हो गया है। और बस अब इस पर थोड़े से गंगा जल के छींटे मारेंगे और उसके बाद ये बिल्कुल रेडी है हमारे किसी भी भगवान को यहाँ पर स्थापित करने के लिए। लकड़ी के वेस्ट टुकड़ों से इस तरीके का सिंहासन बनाने का आइडिया आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। उससे हम लोगों को एक फीडबैक मिलता है और आगे काम करने के लिए एक इंस्पिरेशन मिलती है। तो चलिए इस वीडियो को करते हैं यहीं पर एंड। अगर वीडियो पसंद आए ना थोड़ा सा भी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें। फेसबुक पर अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो मेरी पेज को ज़रूर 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 फॉलो करें और वीडियो को चाहें तो आप शेयर भी कर सकते हैं। यूट्यूब पर अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो लाइक करना है। साथ में अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, please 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 do consider subscribing. फिर मिलते हैं एक और बेहतरीन वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.